नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आप सबको तो पता ही है, मैं अलग-अलग अतरंगी चीज़ें ट्राई करती रहती हूँ और आप सब हमेशा पसंद भी करते हैं। आज एक और बढ़िया सी रेसिपी आपके लिए लेके आई हूँ। मैंने भी कभी नहीं सोचा था ज़िंदगी में इतनी बड़ी हो गई हूँ कि मैं ये कभी बनाऊँगी, पर सूझा तो सोचा बना लूँ और एक वीडियो भी बना लूँ। एक्चुअली में हुआ क्या था कि मैं पपैये को छील रही थी और उसके छिलके थे। अब ये छिलके मुझे फेंकने नहीं थे, मैंने सोचा हर बार फेंक देती हूँ, पर इस बार इसके मैं पराठे बनाऊँगी। सोचा तो था बट और ये इतने टेस्टी पराठे बने ना जिसकी कोई हद नहीं है। जैसे ही आप पपैया को छील लेना, उसका जो छिलका है उसे पानी से फिर से वॉश कर लीजिए और उसके बाद इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। और इस तरह से काटने के बाद गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रख देंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जितना तेल, जैसे गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच जीरा, इसी के साथ एक बारीक कटा हुआ प्याज और इसे हम भून लेंगे। ज़्यादा प्याज को लाल होने तक नहीं भूनना है, बस इसे दो मिनट तक भूनें ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। उसके बाद इसके अंदर मैंने डाल दिया एक शिमला मिर्च कटा हुआ और इसे भी हमें तकरीबन एक मिनट तक भूनना है। इस तरह से भून जाए तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये पपैया के छिलके जो मैंने एकदम बारीक काट के रखे थे। आप इससे बारीक भी काट सकते हैं या फिर इस तरह से रखें और इसे हम अच्छे से भूनेंगे प्याज शिमला मिर्च के अंदर। एक से दो मिनट तक भूनने के बाद इसे हम ढककर धीमी आंच पर पकाएंगे तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए। यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए हैं तो ढक्कन को हटा लीजिए और अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक टमाटर कटा हुआ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे ढककर फिर से धीमी आंच पर हम पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। यहाँ पर लगभग दो से तीन मिनट हो गए हैं और देखिए टमाटर भी अच्छे से गल गए। तो स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं एक से दो मिनट तक मैंने इसे पका लिया ताकि मसाले अंदर तक चले जाएं। उसके बाद बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़े से धनिया के पत्ते एक बार फिर से मिक्स कर लेना है और इसे ढककर धीमी आंच पर दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं और आप देखिए ये जो पराठे के लिए स्टफिंग है वो बनकर तैयार है। देख सकते हैं अच्छे से हो गई है, सारे मसाले भी हो गए। तो इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब यहाँ पर मैंने लिया है उबला हुआ आलू यानी कि बॉइल्ड पटेटोज़, एक से दो ले लीजिए, उसे छील कर इस तरह से कद्दूकस यानी कि ग्रेट कर ले और ये स्टफिंग के अंदर अच्छे से मिला लेना है। अब ये पराठे के लिए पूरी तरीके से स्टफिंग तैयार है। आटा गूंदेंगे पराठे के लिए तो दो से तीन कटोरी गेहूं का आटा, इसके अंदर डाल देना है थोड़ा सा नमक यानी कि स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच तेल या फिर घी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिला लीजिए। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और आटा गूंदना है। तो पराठों के लिए जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है। इसलिए बार-बार पानी एक साथ ही ना डालें, बार-बार करके थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ना तो आटा कभी भी आपका नरम भी नहीं होगा। इस तरह से आटा गूंद लेना, फिर थोड़ा सा तेल लगाकर अच्छे से इसे मसल लेना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से मैंने अच्छे से मसल लिया। अब फिर से थोड़ा सा इसके ऊपर तेल लगाएँगे और इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। रेस्ट देने से ना आटा अच्छे से हो जाता है और पराठे और भी अच्छे लगते हैं। ज़्यादा नहीं, पर पाँच से दस मिनट, अगर आपके पास टाइम नहीं तो आप तुरंत भी बना सकते हैं। पाँच से दस मिनट के बाद आटे को फिर से एक बार मसल लेना है और मीडियम साइज़ के लोई निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसे हम दोनों हाथ के बीच में मसल लेंगे। पराठे सेकने के लिए यहाँ पर मैंने तवा गरम करने पहले से ही रख दिया है। लोई को चकले पर रखना है, दोनों तरफ़ सूखा गेहूँ का आटा छिड़कना है इस तरह से। अब इसे हम फिर से बेल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से बेलना है, थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा मोटा ही, क्योंकि पराठे जो है ना वो थोड़े से मोटे ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से बेलने के बाद बीच में हम स्टफिंग डाल देंगे और ऊपर से सूखा गेहूँ का आटा छिड़केंगे और इसे फिर से लपेट लेंगे। अच्छे से फिर से सूखा गेहूँ का आटा लगाकर इसे हमें बेलना है। ना ही ज़्यादा मोटा बेले, ना ही ज़्यादा पतला। अब आप सोच रहे होंगे कि जब मैंने स्टफिंग डाली तो उसके ऊपर सूखा गेहूँ का आटा इसलिए छिड़का ताकि स्टफिंग बाहर ना आए। तो ये एक ट्रिक है, चाहे आप आलू के पराठे बना रहे ये कोई भी पराठा बना रहे तो। जैसे आप इसे बेल ले तो तवे पे डाल दें और इसे सेकना शुरू कर दीजिए। हल्का हल्का सेकना शुरू हो जाए ना ये तो आप इस पर घी भी लगा सकते हैं, तेल भी लगा सकते हैं या फिर मक्खन, जिसमें आपको पराठे पसंद है वो लगाकर इसे दोनों तरफ़ अच्छे से आपको सेक लेना है। ध्यान बस ये रखना है कि यहाँ पर जो पराठा है ना ज़्यादा पतला करने की कोशिश ना करें, क्योंकि जो पराठे होते हैं ना स्टफिंग वाले वो थोड़े से मोटे ही अच्छे लगते हैं। तो ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा और इसे अच्छे से सेकिएगा क्योंकि ये मोटा है। इसी तरह से हम सारे पराठे सेकेंगे और आप देखिए पराठे काफ़ी अच्छे से फूल भी रहे हैं। आपको देखने में और सोचने में ये अजीब लग रहा होगा कि छिलके का पराठा कैसा लगेगा, पर जब मैंने इसे खाया दही और अचार के साथ, सच बता रही है इतना टेस्टी लगा ना, तो मैंने सोचा ये आपके साथ शेयर करने जैसी रेसिपी है। मैंने इसे ठंडी ठंडी दही और अचार के साथ भी लिया था, बहुत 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 ही टेस्टी लगा, मजाक नहीं कर रही हूँ। तो आप भी एक बार घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कभी-कभी ऐसा होता है जो चीज़ हम कभी सोचते भी नहीं और वो हो जाती है, तो ये भी ऐसा ही था। तो ट्राई कीजिए और जाते-जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.